पहला कुस्सन है उत्तर प्रदेश में जैन एवं बॉद धर्मों का एक पिर्शिद तिर्थिस्तल है तो इसका अंसर है को सामबी कुसमर दो है कन्नौ जी बोली किस जनपद में बोली जाती है तो कन्नौ जी बोली जाती है हर दोई जनपद में कुसमर तीन है फैजाबाद जनपद में बोले जाने वाली बोली है फैजाबाद में बोले जाती है अवधी कुसमर चार है सारनाथ का प्राचिन नाम क्या था तो इसका प्राचिन नाम था इसा पत्तन और म्रगदाव नेक्स्ट है किसे सेर ए बलिया के नाम से जाना जाता था तो जाना जाता था चितु पांडे को कुसमर चैया है बड़ा इमाम बाड़क इसमारक कहांच दित है तो यह है लखनव में नेक्स्ट चोरासी गुमबंद उत्तर प्रदेश में कहांच दित है 84 गुम्मन्द है कालपी में कुसमराठ है उतर पर्देश में परियतन विकास निगम की स्तापना कब हुई थी तो इसकी स्तापना हुई थी 1974 में नेक्ष्ट है सियंद सालार मेला कहां लगता है सियंद सालार मेला लगता है वहराईच में कुसम मर्दस है महरसी वालमी की आश्रम इस्थापित है बिठ्थूर में कुसम 11 है हिंदु मुसलिम एकता का प्रतीक सुलह कूल उत्सव आजित किया जाता है तो आजित किया जाता है आगरा में नेक्स्ट उत्रप्रदेश की पर्मुक लोख निर्ते कौन कौन से हैं तो इसका अंसर चरकुला करमा और पांडव कुसम 11 है बनारस हिंदु इसमे धाला की स्थापना किस ने की थी बनार सेंदु इसमें दाला की स्तावना की थी मदनमौन मालविया ने उनिस सोले में नेक्ट उत्तर प्रदेश में उर्दू प्रिसिक्छन इवम अनुसंधान केंद्र अवस्तित है तो यह है लखनवु में कुस्म 15 है जनगंडा रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में बाल निंगानुपात क्या है तो बाल निंगानुपात है 902 कुस्म 16 है उत्तर प्रदेश का सबसे घना वसा जेला कौन सा है तो इसका आंसर गाजयवाद कुस्म 17 है उतरप्रदेस में सरवादिक साक्षरता प्रतिसक वाला जान्सपद है तो इसका आंसर है कानपूर मुझद कुस्म 22 है उतरप्रदेस का फिरोजाबाद किस उध्योग के लिए परसिद्ध है या ऐसे फिरोजाबाद परसिद्ध है कांच के लिए नेक्षर चुनार किसके लिए प्रिसिद है तो चुनार प्रिसिद है सिमेंट उद्योप के लिए लाश्कूसने आवले का सरवाजी बखादन करने वाला जिला है तो इसका अंसर प्रताब गड़